नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
लोकसभा चुनाव से पहले केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने बड़ा ऐलान किया है। गडकरी ने कहा कि वो इस लोकसभा चुनाव में अपने इलाके में बैनर पोस्टर नहीं लगाएँगे, किसी को चाय पानी का इंतजाम भी नहीं करेंगे। उन्होंने साफ कहा है कि लोगों की ईमानदारी से सेवा करूँगा, लेकिन मैं न खाऊँगा और न किसी को खाने दूँगा। शुक्रवार को केंद्रीय मंत्री गडकरी महाराष्ट्र के वाशिम जिले में सीमेंट कंक्रीट से बनी सड़क का उद्घाटन करने आए थे। वहां उन्होंने कार्यक्रम को संबोधित किया और आगामी लोकसभा चुनाव के बारे में बड़ा ऐलान कर दिया। नितिन गडकरी ने कहा, मैंने इस लोकसभा चुनाव में सोच लिया है कि बैनर पोस्टर नहीं लगाएँगे, चाय पानी भी नहीं करवाएँगे, वोट देना है तो दो, नहीं तो मत दो। गडकरी ने आगे कहा, तुमको माल पानी भी नहीं मिलेगा, लक्ष्मी पैसे दर्शन नहीं होंगे, देसी विदेशी शराब नहीं मिलेगी, मैं पैसा खाऊँगा भी नहीं और खाने भी नहीं दूँगा, लेकिन तुम्हारी सेवा ईमानदारी से करूँगा, यह विश्वास करिए। बता दें कि नितिन गडकरी वर्तमान में नागपुर से सांसद है। उन्होंने 2014 और 2019 में यहां से जीत हासिल की। नागपुर भले ही आरएसएस का मुख्यालय हो, लेकिन 2014 से पहले तक यह सीट सिर्फ कांग्रेस का गढ़ मानी गई है। हालाँकि गडकरी ने इस मिथक को तोड़ा और दोनों बार चुनाव जीतकर बीजेपी के खाते में यह सीट दी। मोदी सरकार में नितिन गडकरी सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस वाले मंत्रियों में गिने जाते हैं। गडकरी 2009 से 2013 तक भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष रह चुके हैं।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।